ये जब 320 किलोमीटर प्रभी हिंटेगी रफ्तार से चलती है तो ये गती कैटेग्री 5 के दूफान से भी ज्यादा होती है ये आँखों के सामने कब आई कब ओ जहरो गई पता नहीं चलता ये है जपान की शिंकासिन यानि इन सरपट भागी ट्रेनों को जपान में शिंकासिन कहते हैं आज जपान में शिंकासिन यानि गुले ट्रेनों का करीब देर हजार किलोमीटर लंबा जाल है जिस पर 337 से लेकर 428 ट्रेने हर रोज दौड रही है इन ट्रेनों की अधिकतम स्पीड 320 किलोमीटर पती घंटे है हाला कि कोशिशे जारी है कि स्पीड के इस रिपार्ट को बढ़ाएं स्पीज याला किरी बढ़ाण के लिんな कि लाएंय को में जिन इन寸बden वाल और जाला को बेकर किस्की है इनOY कोशिफा स्पीज 他ईब tejएंवली वाल bono sometimes Но है दिस बदूबत में आप Jew अच्छी बात ये है कि जापान की शिंका सिंग यानि बुलेट ट्रेन अब भारत में भी आ रही है इस प्रोजेक्ट में जापान भारत में एहमदाबाद से मुंबई तक बुलेट ट्रेन चलाने में मदद कर रहा है इस परियोजना की घोशना जून 2015 में की गई 2015 दिसंबर में इस परियोजना को लेकर दोनों देशों के बीच हस्ताक्षर भी किये गए अब यानि 2018 में इस परियोजना पर काम शुरू हो चुका है झाल प्रूब सुझ परियोजना प्रूब्ट में तक रहा है कि पवरस्थ पंबअ उम्रोगे हैं प्रोग्रोग्स और्री अविम्रावार्चिए कटे शब रिखता है कि अबच अलोग्स अथा इस फिव इव प्रोग्रेस्ट पर देवार्शत के कुछुछ प्रोगे कि अद्ट को विया ग व्युद्ट थार्याद काने खुछ भूर्फ चिंका सेंग यानि हाई स्पीड बुलेट ट्रेन का विचार जापान की सरकार को 1949 में आया था उस वक्त अखपारों में इसे ड्रागन रेशा यानि बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट का नाम दिया गया जोजना थी कि टोकियो शहर को शीमो नो सेकी से जोडा जाए ट्रेन की रफ्ता रखनी थी 160 किलोमीटर प्रती घंटे और दोनों शहरों की बीच की दूरी को 9 घंटे में तेह करना था 1941 में इस प्रोजेक्ट पर काम भी शुरू हो गया कुछ टनल और कुछ दूसरी धाचा गत सुवधाओं का विकास किया जाने लगा लेकिन इस पीच दूसरा विश्व यद्ध शुरू हो गया और ये प्रोजेक्ट काफी सालों के लिए टल गया 1945 में जापान ने विश्व युद में अपनी हार सुईकार कर ली युद्ध ने जापान को इस खदर बरबात कर दिया कि उसे हर चीज फिर से करनी पड़ी लेकिन 1949 में जापान नैशनल रेलवेज ने एक सारवजनिक कंपनी का रूप अख्तियार किया और JGR नेटवर को खरीद दिया 1957 में एक बार फिर हाइ स्पीड ट्रेन की तरफ ध्यान दिया गया युजना बनाई गई कि टोकियो और उसाका के बीच एक ऐसी ट्रेन चले जो 396 किलोमीटर का ये सफर सिर्फ 3 घंटे में तै कर सके युजना पर काम शुरू होता है नवंबर 1958 में पहली बार एक्सप्रेस कोडामा को टोकियो से उसाका यानि टोका इडो लाइन पर बसे इन शहरों की दूरी तै करने का मौका मिलता है ये दूरी 7 घंटे में तै की जाती है ट्रेन की टॉप स्पीड 110 किलोमीटर प्रती घंटे रहती है इस से उत्साहित सरकार टोका इडो शिंका सिन के निर्माल को मंजूरी दे देती है 1961 में जापान को विश्व बैंक से 80 बिलियन डॉलर का कर्ज मिलता है इस कर्ज का एक हिस्सा शिंका सिन के विकास में भी लगाया जाता है एक अक्टूबर 1964 को टोका इडो शिंकासिन के जरीए टोकियो से उसाका की सेवा शुरू की जाती है इस समय ये शिंकासिन 240 किलोमीटर प्रतिगंटे की रफ़तार से दौड़ने के लिए तयार थी एक तरफ जहां जांपान में सफल शिंकासिन यानि बुलेट ट्रेन का लांच हो गया था वहीं दूसरी तरफ इसके विस्तार और इसकी गती बढ़ाने को लेकर भी काम शुरू हो गये थे गती को लेकर दूसरा पड़ा तब आया जब तो हुकू शिंकासिन ने 240 किलोमीटर प्रतिगंटे की गती की बैरियर को तोड़ा इसके बाद 1990 में जो इत्सु शिंकासिन 275 किलोमीटर प्रतिगंटे की रफ़तार अक्तियार करती है 1997 में सान्यो शिंकासिन ने पहली बार 300 किलोमीटर प्रतिगंटे की रफ़तार पकड़ी इस रफ़तार के रिकॉर्ड को करीब 16 साल बात तो हुकू शिंकासिन ने तोड़ा जब इसने 320 किलोमीटर प्रतिगंटे की स्पीड प्राप्त की क्यों इस ने कि वैड़कर चेन Uganda वुआ अफ़ता मानष में बाता कि न Самीत दोड़ शोड़ी यसे हैं कि वोड़ए güवणने ने लमींते हैं उ Capital Bay व्यांग box कि वे बींचो स्यां सांफ़ कि युरिज कर दियो आप समस्या ये आएकी एट्रेने रख रखाओ में महंगी थीं। जापान में इन ट्रेनों के विकास के लिए जरूरी था कि एक ऐसा बिजनस मॉडल तैयर किया जाए जिससे आए के लिए सिर्फ ट्रेन के टिकेट से होने वाली आमदनी पर निर्भर ना रहना पड़े। टोक्यो के इस रेलबे स्टेशन पर आप खानपान से लेकर कप्रों और आर्टिफेक्ट्स तक की शॉपिंग कर सकते हैं। इस बिजनस मॉडल से रेल कंपनियों को काफी लाब हुआ। आज जापान रेलबे लिमिडेट की 40% आमदनी रेलबे स्टेशनों पर बसाए गए बाजारों से होती है। So high speed railway carries not only the passengers but also bring the economical benefit for the area especially around the essential area. So the railway operator will develop the railway system more and more but the local government will develop its area, station area, to make much more benefit in direct or directly from the high speed railway project. अगर स्टेशनों की बात की जाये तो टोक्यों के पुराने स्टेशन से ज्यादा छेरचार नहीं की गई है। आज भी जब हम स्टेशन में दाखिल होते हैं तो अंदर जाकर खूपसूरत जापानी कलाकृती से सुसजित गुम्बत से रूबरू होते हैं। टिकेट लेने के लिए यहाँ वेंडिंग मशीने हैं लेकिन अगर आप वेंडिंग मशीनों से अज़ान हैं तो भी वैन्विल तरीके से टिकेट खरीदा जा सकता है। प्लैटफॉर्म पर लोगों को इंतिजार करना होता है। इस इंतिजार के लिए भी बकाईदा लाइने बनी हैं। जो ट्रेन पहले आ रही है उसकी लाइन पहले हो और फिर दूसरी लाइन उन यात्रियों के लिए जो बाद में आने वाली ट्रेनों का इन्तिजार करें हैं ट्रेन जैसे ही आती है सफाई कर्मचारियों की टीम प्लैटफार्म पर इंतिजार कर रही होती है वो यात्रियों से कूला बटोरती है और फिर अंदर से ट्रेन की सफाई करती है इस पूरी प्रक्रिया में ट्रेन को याड में नहीं जाना पड़ता यही उकारण है कि जापान की बिलट्रेन यात्रियों को काफी भाती है कि एचर हैे जर बड़ोंते कि अचर खिए्याँ कोस्तफेख और समय, शुले के जड़ हराओे बड़ोंतidas को जरसे षच्ते को से ऐ Works byется dalु। आध ओर बने नर्ट स्चते की लेको बड़ violation पन्योंता है इस बुलत ट्रें का अनभव करने के लिए राजय सबहर टेलेविशन की टीम में टोक्यों से जड़ आए तार राजय सब आए जब शक्यों रहें प्रोन ना को फिर लो बाजित अ किर दो भाज्यून से होन्जो वसेडा स्टेशन तक की यात्रा ही ट्रेन के डिब बे जुड़े हुए थे यात्रियों के बैठने की सुविधाएं कुछ वैसी ही थी जैसी आम तोर पर भारत में शताब्री ट्रेनों में हुआ करती हैं हाँ इन ट्रेनों में शॉकर्ज अच्छे थे जिससे टॉप स्पीड पर जाने पर भी कमपन बहुत कम थी जापनी अधकारियों के मताबिक स्पीड को लेकर अभी और काम किया जाना पाकी है क्रिण्बर क्रिण्पे जाए चाही क्रेशा करता है हाँ ह plaomy में लीजसेखले चाही है ज nä्य होगने खटेल्वे में इन प्मधे सा हसीडियोग highway जापान में शिंका सेन के विकास को हर उस जगे के विकास के साथ जोड़ा गया जहां जहां से ये हो कर गुजरी जैसे हुन्जो वसेडा स्टेशन ये पहले कभी छोटी सी जगह हुआ करती थी अब बकाइदा यहां के परेडन को बढ़ावा दिया जा रहा है इस शहर में अब एक यूनिवर्सिटी भी खुल गई है भारत में भी बुलेट ट्रेन को लेकर ऐसी ही रोजनाय बनाई जा रही है अबंग ट्रेन को रहा है the economic dimensions will change in the area wherever the bullet train is there the economic dimensions will change the social character will change जापान में बुलेट ट्रीन लाना एक चुनौती थी पहली चुनौती तत्नीक का विकास और दूसरा इंफरस्ट्रक्ट्रक्टर का विकास भारत की चुनौतियां भी कुछ ऐसी ही है यहां के लोगों के मन में कुछ भ्रांतियां है और जमीन को खरीदने में भी मुश्किलें सामने आ रही है प्रोजेक्ट के बारे में काफी भ्रांतियां है उन भ्रांतियों को हमें दूर करना है जब प्रोजेक्ट आएगा तो एक बार जब पहला प्रोजेक्ट आजाएगा तो लोगों को जो एक डाउट है जैसे एक मैं आपको उधारन बताओं मैं कुछ लोगों से जब बाचीत कर रहा था तो उनके दिमाग में ये था कि इतनी तेज रफ़तार से ये गाड़ी चलती है तो आदर किलो मीटर तक कोई खड़ा नहीं रह सकता है इसके आसपास अब इस सवाल पर अभी कुछ भी जवाब हम देंगे तो उस पर सवाल उठेंगे कि ये सही है ये गलत है वो तो जब प्रोजेक्ट आएगा तब समय बताएगा ऐसा नहीं है कि भारत की बुलेट ट्रेन जापानी शिंका सिंग की कावन कॉपी होगी भारत की बुलेट ट्रेन की करे खूबिया होंगी जो फिलहाल किसी को भी चुनौती लग सकती है कि ये खूब ट्रेंड ड्रेंड ट्रेंड ट्रेंड तर्ड़ के लुड़ ट्रेंड ट्रेंड लग समय प्रजाब ट्रॉब ट्रॉच्ट असराइट च्वर्च्ट लग साथावाल 21-kilometer-long tunnel a portion of it is under the sea under Thane creek first time we will be doing such a large tunnel 10.5 में टाम फिसकाट वाज दरा तरी तनल पारी रादोमें. जापान में शिंका सिन को चलते अब लगभग 50 साल हो चुके हैं उसने इसे चलाने और मैनेज करने में महारत हासिल कर ली है ये महारत भारत को भी हासिल करनी होगी हमें तकनीक के साथ साथ उनकी संस्कृति को भी सीखना है उसमें थोड़ा सा हमें समय लगेगा हमें चुकी भाषा एक बहुत बड़ा एक चुनाती होती है तो हम ये प्रयास कर रहे हैं के हमारे लोग जैपान की भाषा जैपनीज भाषा को सीखें उनके साथ इंटरेक्ट करें और प्रयास हमारा ये कि हमारे लोग इतना प्रोफिशेंट हो जाएं कि वहाँ जाकर के शिंकांसिन चलाएं वहाँ का अनभव लें और फिर उस अनभव को लेकर के यहां पर आएं तो हमारा प्रयास है और इस प्रयास में मुझे उम्मीद है कि 5-7 साल में हम लोग सफल होंगे एक बात तो तेह है कि जब एहमदाबाद से मुंबई के बीच गुलेट ट्रेन चलेगी तो इसका किराया आम ट्रेनों से ज़्यादा होगा जापान में भी शिंका सेन का किराया ज़्यादा है लेकिन भारत सरकार का कहना है कि किराया ज़्यादा होने के बावजूद ये फायदे का सौधा होगा आपके किसी और प्रोड़क्टिव वर्क में आपने लगाए तो आपकी देश की प्रोड़क्टिविटी बढ़ेगी जब हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो वह इसी तरीके से आता है आपके और मेरे घंटे की वैल्यू है पैसे हैं उसके तो अगर आप उन घंटों को किसी प्रोड़क्टिव काम में लगा रहे हो तो देश की भी प्रोड़क्टिविटी बढ़ेगी तो इस प्रकार से जो ट्रांस्पोर्ट सेक्टर से जो कंट्रिबूशन जाता है उस कंट्रिबूशन में बुलेट चैन के आप से बहुत ज़्यादा इजाफ़ा रहे हैं